मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार। मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे Adama कंपनी की पेंडिगन दवाई के बारे में। जी हाँ दोस्तों, पेंडिगन दवाई के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको इस दवाई की तमाम तरह की उपयोगिता बताएंगे, इसके टेक्निकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी डोज के बारे में भी बताएंगे कि कितनी मात्रा में आपको पेंडिगन दवाई लेनी है और कितने लीटर पानी के साथ में इसका घोल बनाना है। इसकी विधि के बारे में समझाएंगे कि किस प्रकार से आपको ये दवाई इस्तेमाल में लेनी है, ये क्या-क्या काम करती है, अन्य कोई दवाई मिलानी है या नहीं मिलानी है, कौन सी फसल में करनी है, कौन से मौसम में करनी है, कौन से समय करनी है, ये सारी जानकारियां देंगे दोस्तों वीडियो के महत्वपूर्ण बातों के हिस्से में। और वीडियो के अंत में दवाई करते समय या पेंडिगन दवाई करते समय आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए उन सब के बारे में भी जानकारी देंगे दोस्तों। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ में, और आपने अभी तक भी अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए। आइए दोस्तों इसकी उपयोगिता के बारे में बता देते हैं कि इसका मुख्य रूप से उपयोग आप गेहूं, चावल, कपास, सोयाबीन की फसल में कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं दोस्तों? क्योंकि इसका टेक्निकल नाम है Pendimethalin 30% EC। जी हाँ दोस्तों, हाल ही के दिनों में सबसे ज्यादा इस्तेमाल आने वाला टेक्निकल, सबसे लेटेस्ट टेक्निकल जो प्री इमरजेंस टेक्निकल है, मतलब kharpatwar उगने से पहले करने वाला जो टेक्निकल है, उसमें एक दो ही कैटेगरी है, एक दो ही सब्स्टिट्यूट है, उसमें सबसे पुराना टेक्निकल है Pendimethalin 30% EC। जी हाँ दोस्तों, इसकी डोज के बारे में पहले आपको बता देते हैं, फिर इसकी और ज्यादा जानकारी आपके सामने देंगे। एक हजार एम एल प्रति एकड़ गेहूं, कपास और सोयाबीन और धान में। जी हाँ दोस्तों, एक हजार एम एल मतलब एक लीटर प्रति एक एकड़, और एक एकड़ में आपको 10 स्प्रे टैंक लगाने हैं। जैसा कि हम हर वीडियो के हर डोज में बताते हैं कि आपको एक एकड़ में कम से कम 10 स्प्रे टैंक लगाने चाहिए। स्प्रे टैंक वो होते हैं दोस्तों जो हम कंधे पर, हाथ की टंकी जिसको हम बोलते हैं, कंधे की टंकी जिसको हम बोलते हैं, जिसमें 15 से 18 लीटर के बीच में पानी माता है। तो वैसे आपको एक एकड़ में 10 स्प्रे टैंक लगाने हैं दोस्तों। एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी डोज हो जाती है, तो मतलब 100 एम एल प्रति स्प्रे टैंक आपको ये दवाई काम में लेनी है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी महत्वपूर्ण बातों की। सबसे पहले मैं इसकी विधि के बारे में आपको समझा देता हूं। ये प्री इमरजेंस दवाई है, मतलब कचरा उगने से पहले आपको ये दवाई करनी है।
अब कैसे करनी है, जैसे मान लीजिए कि सोयाबीन का खेत है, आपने ट्रैक्टर से सोयाबीन को ओढ़ दिया, आज ओढ़ दिया और आपको बहत्तर घंटे के पहले पहले ये दवाई करनी है। मतलब आप तो ये समझिए और आसान भाषा में कि आज के दिन तो आपने पूरी सोयाबीन ओढ़ दी और कल के दिन में आपको पूरी जगह ओरी हुई सोयाबीन में, खाली खेत में, जब तक बिल्कुल आपका खेत बिल्कुल खाली होगा, खाली का मतलब है कि आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि खेत में सोयाबीन ओरी हुई है, क्योंकि पौधा तो आपको दिखेगा ही नहीं, उसके ऊपर आपको इसका स्प्रे करना है दोस्तों। बिल्कुल सूखे खेत में, खाली खेत में आपको इसका स्प्रे करना है और, और आपको बहुत ही शानदार इसके रिजल्ट देखने को मिलेंगे। ये आपको सारे ही फसल में इस तरीके से ही दवाई करनी है। तो इसमें आपको जैसे अगर मैं जंगली धान, बागरा, जंगली चौलाई, मकड़ा घास, छोटी दूधी, चिन्यारी, लूनिया, कुल्फा और सिग्नल घास को नष्ट करता है, चाहे सोयाबीन में, कपास में, धान में, किसी भी फसल में हो, गेहूं में हो, सब में इस तमाम घासों को ये नष्ट करता है या उगने से ही नहीं रोक, उगने से ही रोकने नहीं देता। गेहूं में गुल्ली डंडा, बथुआ, सेंज, कृष्ण नील, बंसियां और पोआ आदि खरपतवारों को नष्ट करता है। धान, रोपित की हुई धान में लाल सावा, जंगली धान, डीला, पान पत्ता, गरुंडी, दादमारी, भंगरा और छतरी वाला मोथा आदि को नष्ट करता है। कपास में सावा घास, दूधी, पत्थर चट्टा, जंगली चौलाई और कोंदो लूनाक आदि घासों को उगने से रोकता है। सोयाबीन में दूधी, जंगली चौलाई, पत्थर चट्टा, लूनाक, सावा और घास को जंगली कोंदा आदि घासों को उगने से रोकता है। दोस्तों इस दवाई को आप प्री इमरजेंस में तो कर ही सकते हैं, पोस्ट इमरजेंस में भी कर सकते हैं। मतलब जैसे नॉर्मल आप दूसरे kharpatwar नाशक दवाइयां करते हैं वैसे ही आप इसको कचरा उगने के बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन इसका रिजल्ट अगर आपको अच्छे ढंग से लेना है तो कचरा उगने से पहले, मतलब फसल बुआई के अगले ही दिन आपको ये दवाई कर देनी है। बहुत अच्छा परिणाम आएगा और ये कचरे को उगने ही नहीं देगी, kharpatwar को उगने ही नहीं देगी। ये इसका बहुत जबरदस्त इसका रिजल्ट आएगा। अब ये आपको कुछ चित्र हमने बताए हैं जिन जिन घासों को ये उगने से रोकती है। जैसे ये दोब है, ये चौड़ी पत्ती वाली घास है, ये मोथा घास है, ये छोटी दूधी घास है, ये सावा घास है, ये बोखना घास है, ये बिच्छू घास है, चौड़ी पत्ती वाली घास, गाजर घास, जंगली चौलाई घास, पत्थर चट्टा घास, दूधी घास। ये तमाम ऐसी घासें हैं जिनको ये उगने से रोकती है। यहाँ चित्र के जरिए हमने इसलिए बताया दोस्तों ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहे कि ये कौन सा ऐसा घास होता है जो हम नाम तो लेते हैं लेकिन अलग-अलग राज्य में अलग-अलग नाम से घासों को नाम पुकारते हैं। तो हमने इसीलिए ये चित्र का फॉर्मूला अपनाया है जिससे आपको पता चल जाए कि हाँ इन इन घासें हमारे खेतों में भी उगती है और ये इन तमाम घासों पर काम करती है।
तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी। अब हम बात कर लेते हैं सावधानियों की। जी हाँ दोस्तों, सावधानी रखना बेहद ज़रूरी है दोस्तों। बच्चों की पहुंच से ये दवाइयाँ दूर रहनी चाहिए। जब भी आप इन दवाइयों का घोल बनाएं उससे पहले इसको अच्छे ढंग से हिला लें दोस्तों आप दवाई को, ताकि दवाई के बॉटल के कोनों में दवाई जमी नहीं रहे। और दोस्तों साथ ही साथ में दवाई छिड़काव करते समय हाथ के दस्ताने, मुंह पे मास्क जरूर लगाना है दोस्तों, क्योंकि ये दवाई आपको मतलब बहुत ज़्यादा जल्दी करनी है तो उस टाइम हो सकता है गर्मी ज़्यादा हो, तो आपको सुबह के समय और शाम के समय में ही दवाई करनी है। दिन के समय में दवाई करने से बचना है दोस्तों, ज़्यादा गर्मी में दवाई नहीं करनी है। अन्य कोई भी दवाई इसके साथ में आपको नहीं मिलानी है। सिंगल यूज डोज इसी का ही करना है। बेहतर परिणामों के लिए आपको हमेशा नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का ही प्रयोग करना है। और दोस्तों साथ ही साथ में जितना हो सके भूखे पेट तो दवाई का इस्तेमाल करना ही नहीं है। खेत में अच्छा सा आहार लेकर, भोजन पूरा लेकर ही आपको दवाई का स्प्रे करना है। हवा से विपरीत दिशा में कभी भी आपको स्प्रे नहीं करना है। जिस दिशा में हवा बह रही हो उसी दिशा में स्प्रे करना है, ताकि दवाई की बूंद वापस आपके शरीर पर आकर ना लगे और दवाई का वेस्टेज भी बिल्कुल नहीं हो। और दोस्तों साथ ही साथ में हवा से विपरीत दिशा में तो स्प्रे नहीं करना है। बॉटल का पूरा इस्तेमाल होने के बाद में जो खाली बॉटल बचती है, दवाई का पूरा इस्तेमाल होने के बाद में जो खाली बॉटल बचती है, उस बॉटल को आपको नष्ट करके तोड़ मोड़ के आबादी से दूर जमीन में गड्ढा खोद के गाड़ देना है। उसको अन्य किसी भी उपयोग में आपको दवाई को बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो ये थी तमाम जानकारियां इस दवाई के बारे में, तमाम सावधानियां जो आपको अपनानी है अक्षरशः जब भी आप दवाई करें तब। दोस्तों आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे Adama कंपनी की ही पैरानेक्स दवाई के बारे में। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबा दें। नमस्कार।